नसों में दर्द, नसों में सूजन, नसों में ऐंठन, वेरिकोज वेंस, कमर दर्द, घुटने का दर्द, मांसपेशियों का दर्द, जोड़ों का दर्द जड़ से ख़त्म करेगा, बंद नसों को खोल देगा। अगर आपके नसों में ब्लॉकेज आ चुका है तो दोस्तों उसको भी खोल देगा। शरीर में किसी भी नस में ब्लॉकेज है, आप इसका सेवन करिए, आपकी ब्लॉकेज जड़ से ख़त्म हो जाएगी। नुस्खा तैयार करने के लिए आपको बस लेना है लहसुन, यानी कि गार्लिक। लहसुन में बहुत ताकत होती है, आपके ब्लॉकेज को ख़त्म करेगा। अगर आपका बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल है तो उसको भी ये सही करेगा, और अगर आपका बीपी हाई रहता है तो उसमें भी आपको आराम मिलेगा। अगर आपको किसी भी प्रकार की हार्ट की प्रॉब्लम है तो उसमें भी आपको आराम मिलेगा। ये एक लहसुन आपके पूरे शरीर को क्या करेगा, सेहतमंद बनाएगा, यानी कि इसके साथ साथ ये रिपेयर करेगा, आपके पूरी शरीर को स्वस्थ बनाएगा। तो आप इस नुस्खे को यूज करिए। आप इसे जब जैसे ही इसको आप यूज करेंगे, आप देखना आपके कैसे कमर का दर्द, घुटने का दर्द, मांसपेशियों का दर्द जड़ से खत्म होता है। तो यहाँ पे आपको लेना है लहसुन की कलियों को और इसको हम क्या करेंगे, इसका छिलका निकाल देंगे। दोस्तों एक आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, और चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं लहसुन की जो कलियां हैं इसका मैंने छिलका निकाल दिया है। और अब इसके बाद में आपको क्या करना है, आप चाहें तो हाथ से इसका छिलका निकालें या फिर इस तरीके से चाकू से निकाल लें। ये जो दोस्तों लहसुन है, जो गार्लिक है, ये आपकी सब मांसपेशियों को क्लीन करेगा, ब्लड का संचार तेज करेगा, ठीक है ना, जिससे कि आपको कभी भी ब्लॉकेज नहीं होगी। आप इस तरीके से इसका छिलका निकाल लीजिए। तो यहाँ पे मैंने करीबन छः से सात लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और अब इन कलियों को हम क्या करेंगे, ग्रेट कर लेंगे, यानी कि कद्दूकस कर लेंगे। दोस्तों इस नुस्खे को जब आप ट्राई करोगे तो आप खुद ही मुझे थैंक्स बोलोगे। बहुत बेहतरीन नुस्खा है। आपको चाहे कमर की दर्द हो, घुटने का दर्द हो, मांसपेशियों का दर्द हो, गठिया हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, आप देखना कैसे खत्म होता है। आपके यहाँ तक कि सिर में भी दर्द है ना, तो वो भी आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पे हम अब इस लहसुन को क्या करेंगे, इसको हम ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ये ग्रेटर ले लिया है, यानी कि हम इसको कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहो तो इसको काट भी सकते हो, चाकू से भी काट सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर आप इस तरीके से इसे ग्रेट कर लें। ये दोस्तों लहसुन जो होता है हर मामले में अच्छा होता है। इसमें एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं, एंटी फंगल गुण होते हैं। ये हमारे शरीर की हर प्रॉब्लम से रक्षा करता है और हमारे शरीर को इन्फेक्शन से बचाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने लहसुन को अच्छे से ग्रेट कर लिया है, यानी कि कद्दूकस कर दिया है। अब इसके बाद में आपको इसमें दूसरी सामग्री क्या डालनी है, तो इसके लिए आप वीडियो पूरा देखना। दोस्तों इस नुस्खे को अगर आप यूज करते रहे, सेवन करते रहे, तो आपको कभी भी जीवन में ब्लॉकेज नहीं होगा, कमर में दर्द नहीं होगा, घुटने में दर्द नहीं होगा, आपको मैं कहती हूँ कि आपको इतनी फुर्ती आएगी, इतनी चुस्ती आएगी कि एक जैसे कि 20 साल के नौजवान में होती है। तो यहाँ पे दूसरी सामग्री डालना है नींबू, यानी कि लेमन। अब आप सोच रहे होंगे कि लेमन से, नींबू से घुटने का दर्द कैसे जाएगा? जाएगा। ये जो लेमन है, ये जो नींबू है, ये आपकी जो मस नस नाड़ियाँ हैं, मांसपेशियाँ हैं, उनको ये क्लीन करेगा, ठीक है ना, जिससे कि आपकी मांसपेशियों के ब्लड का संचार तेज होगा। अब जब दोस्तों ब्लड हर जगह अच्छी से जाता है ना, अच्छे से हाथ में, पैर में, पूरे शरीर में ब्लड जब अच्छे से संचार होता है खून का, तो हमारे कहीं ना तो दर्द होता है, ना ही कहीं ब्लॉकेज आती है, ना ही क्लोटिंग होती है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। अब इसमें मैंने डाल दिया है दोस्तों क्या, शहद। अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप बिल्कुल थोड़ा सा शहद यूज करें, बहुत ज़्यादा नहीं, ठीक है ना। अगर बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ आपकी बढ़ी रहती है तो आप शहद को ना डालें, ऐसे ही इसका सेवन कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने शहद डाल दिया है। ये शहद भी बहुत अच्छा होता है हमारे हार्ट के लिए, हमारे नस नाड़ियों के लिए, मांसपेशियों के लिए, घुटने के लिए, कमर के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये जो शहद है ये भी एंटीबायोटिक के तरीके से काम करता है हमारी बॉडी पर। तो आप इन्हें क्या करें, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक छोटा चम्मच शहद मिलाया है। अब मैं आपको बताती हूँ इसका सेवन करने का तरीका। इस इतने नुस्खे को आपको लेना है सुबह खाली पेट। सुबह जब उठेंगे फ्रेश होंगे, और फ्रेश होने के बाद में आप इसे खाली पेट कितना लेंगे, आधा चम्मच, बहुत ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच आप लीजिए दोस्तों, हंड्रेड परसेंट आपको फ़ायदा मिलेगा। करके देखना, जब आप करोगे, इसका सेवन करोगे, आप खुद ही इसका रिजल्ट आप खुद ही देखोगे, ठीक है ना। आपको बीपी, शुगर कुछ भी है, सब चीज़ों में आपको आराम मिलेगा। तो आप क्या करें, आधा चम्मच इसका सेवन करिए सुबह खाली पेट, और उसके बाद में आपको पीना है एक गिलास गुनगुना पानी, ठीक है ना। आप चाहो तो इस नुस्खे को आप पानी में भी घोल के पी सकते हो, लेकिन मैं आपसे बता रही हूँ कि आप क्या करें, इसे चम्मच से खाइए, आपको चबाना बिल्कुल नहीं है, आप मुंह में रखिए और पानी से निगल जाइए। तो इस तरीके से आपको रोज़ नियम से दिन में एक बार, यानी कि रोज़ सुबह मॉर्निंग में आपको एक बार इतना सेवन करना है, आधा चम्मच बस, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। तो इस तरीके से इसका लगातार आप सेवन पंद्रह दिन तक कर लीजिए और उसके बाद में आप इसको छोड़ देना। आप देखना आपको पंद्रह दिन में ही आपको आराम मिलेगा, ठीक है। आपका अगर बंद नसें हैं तो वो ब्लॉकेज खुल जाएगा। आप इसे ट्राई ट्राई करके देखना, आपके घुटने का दर्द, कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द, मांसपेशियों का दर्द, सूजन, ऐंठन सब अच्छा हो जाएगा, आपको फुल आराम मिलेगा। और मैं आपसे बता दूं कि अगर इस नुस्खे को स्वस्थ आदमी भी ले लेना तो जीवन में कभी भी ब्लॉकेज नहीं आ सकता है, ना तो कभी हार्ट अटैक हो सकता है, और ना ही कभी ब्लॉकेज हो सकता है, और ना ही कभी कोलेस्ट्रॉल बढ़ सकता है, और ना ही बीपी की प्रॉब्लम हो सकती है। आप बिल्कुल जीवन भर स्वस्थ रहोगे अगर आप इसे अपना लें। स्वस्थ इंसान इसको कितना ले सकता है? पंद्रह दिन खा लो और उसके बाद में दो महीने का गैप कर दो और फिर पंद्रह दिन खा लो, फिर दो महीने गैप कर दो। इस तरीके से खाएँगे दोस्तों तो जीवन में कभी बीमार नहीं पड़ेंगे, जीवन में आपको हार्ट अटैक नहीं होगा और जीवन में आपको कभी भी घुटने का दर्द नहीं होगा, कमर का दर्द नहीं होगा, क्योंकि आपकी सारी नस नाड़ियों को ये क्लीन रखेगा, खून का संचार अच्छा करेगा। बहुत अच्छा नुस्खा है, इसे ट्राई करके आप ज़रूर देखना।